हलो, गुड मॉनिंग दोस्तों, नो अगस्ट 2018 की दिलिम्स अब्रेटर सीरीज में आपका स्वागत है, यावेंबदे हिंदू, पीएबी, न्यूजोने यार, और इसका द्योजना, देनिक जागर्ण, इनकी इंपोर्टेंट न्यूज हो हम यहाँ पर डिसकस करने वाले हैं, तो आज गा जो हमारा पहला आर्टिकल आया है, वो है mountain money ring के बारे में, तो देख लेते हैं mountain money ring है कहाँ पे, और कैं इसके बारे में context है, तो पहले तो हम इसके दोको location जानते हैं, फिर हम इसके बारे में context हो डिसकस करेंगे, सबसे एहम बात है कि mountain जो money ring है, इसकी location बेसिकल आपको बचाओं, तो हिमाचल प्रदेश में है, यह one of the highest mountain है हिमाचल प्रदेश का, तो यह चीज हमें धान है, इसके बारे में रखेने के base की location कहाँ पे है, कि वो फिक्ट समयरे लिए यहाँ पे important हो जाता है, इसके साथ ही जान रखेने की कौन-कौन से इस्टेट, कौन-क वोडर वाला एरिया है, वहाँ पे mountain monitoring है, वो basically इस्तित है, बात करें इसकी height की, तो है 6,593 meter, यहाँ बोल सकते हो की 21,625 feet, basically इसकी height हो है, तो यह में धान रखेना है, कि भी है कहाँ पे इसके बारे में facts है, वो बता चल गए कि इस वाली area, इसकी location है, वो यहाँ पे हो जाती है, अब news देखते है, news यह context कुछ इस पर खार है, कि एक woman अभियान, मतलब एक woman का एक दल है, वो इसकी highest peak है, इस पर चड़ाई करने के लिए भी तयार हो हुआ है, मतलब इसकी journey है, वो भी आतरा start होने वाली है, तो यह चीज़ हमें धान रखनी है, कि all woman expectation मतलब एक woman है, दल है, वो अभी इसके ओपर अपनी journey है, वो अभी start हो करने वाला है, तो यह हाँ पर context है कि important हो जाता है, तो यह चीज़ हमें थोड़ी धान है, वो रखनी है, अब हम बात करें, पहली woman की, जिन्होंने Mount Everest पे टढ़ाई है, वो कीती है, Mount Everest पी पीक है, उसको फते है क्या था, उ क्यों ही इसके ओपर woman अभियान है, वो भी यहाँ पी जा रहा है, तो basically कहा है, कि woman Everest expedition है, woman Everest अभियान है, इसकी अभी 30 साल है, almost वो complete हो गी थी, और उसी मोके पर इसके बारे में काफी सार न्यूज है, वो आ रही थी, तो एक तो आपको बता दूँ कि, FB कहा है, इसकी इसकी अब हम बात करते हैं, कि इसको funded कोन करेगा, तो fund है, यह दिया जाएगा, sports ministry के दोरा, तो यह effect भी हमें दान है, कि वो रखना है, देखो Indian mountaineering जो foundation है, उसने actually 1993 में पहला Indian Nepali एक अभियान है, वो श्टार्ट हो आता, जो कि Indian mountaineering foundation है, उसके दोरा इसके दोरा स्टार्ट है, व बात करें, इसमें fund की तो उसमाने आपको बता है, कि sports ministry के दोरा basically fund है, वो प्रवाइड हो किया जाता है, तो यह इसके features ते और जो context है, वो भी हमने आपे देख लिया, next जो हमारा article है हुआ है, इंडियन national trust for art and culture heritage के बारे में, तो INTACS के बारे में देख लेते हैं, क्या है, कि जैपूर के अंदर राजस्ता में काफी सारी buildings है, एक्चुली काफी heritage side है, तो अभी INCATS है, उसका plan यह है, कि जो heritage building है न, उन heritage buildings को थोड़ा डंक से कंजव वगर आगर किया जाए, तो उनको economic assets के तोर पे हम develop हो कर सकते हैं, भला वहां से हमें कुछ ने कुछ एक तरिके स यहां पर बनी रहे, तो अब हम चलते हैं, कि INTACS है, वो आकिर है क्या, देखो है, बेसिकली एक non-profitable charitable organization है, तो यह चीज़ हमें धान रखनी है, कि non-profit organization है, बना कब था, यह बना था, बेसिकली 1984 में, तो यह चीज़ हमें धान रखनी है, और सबसे एहम बात कह है, Society Registration Act 1860 के है, कि हमारे देश में जो भी वीरासत या heritage site है, उनके बारे में लोगों को aware करना, जागरू करना हो गया, इसके साथ ही एहम बात कहे है, कि लोगों को प्रोचसायद करना, conservation के लिए, कि बाई, जो heritage site है, उनको प्रोचसायद करना, हमारे लिए काफी एहम होता है, तो important fact UPC पूछ सकती है, statement के तुरूप, वो एक क्यों हो सकता है, कि 2007 में से UN के अवार्ड के दोरा भी नवाज जा गया था, क्यों, क्योंकि इस पर special conservative status दिया गया था, United Nation की जो economic and social council है, उसके दोरा, तो ये facts काफी important हो जाता है, कि बाई, UN के दोरा 2007 में से special conservative status है, वो दिया का थ जाता क्योंकि इन्होंने heritage site को can joke करने के लिए बहुत ही अच्छा गाम है, वो क्याता है, इस group ने, तो ये important fix हमें धान है, वो रखना है, दो-चार fix यहां पर important हो जाते है, देखो आप इंच जो का revision है, वो काफी साथ-साथ करते रिजिएगा, आज हम discuss कर रहे हैं, तो कल का जो भी lecture है, उसको आप जल्दी से एक बार revise कर लिजेगा, आपके पास जो भी hand-done notes है, ताकि आपको काफी सवलियत होती है, आगे एक साथ अब फिक बड़न नहीं बढ़ेगा, नेक्स जो हमारा article है, वो है है, उमंग एप के बारे में, उमंग क्या है, वो देख लेते हैं, उमंग का मतलबा unified mobile application for new age governance के बारे में, देखो आपको बता कि हमारे देश में government है, वो digital इंडिया को काफी time से प्रमोट हो कर लिए, गवर्मेंट चारी है कि digital इंडिया बने तो सब भी लोगों को facility हो मिलेंगी, और जो भी corruption हो गरा जिसे चीज़े हैं, उनको कुछ हट तक हम लगा हम है, वो लगा सकते हैं, और जब transparency रहेगी, तो अपजिर सी ऐसे चीज़ें कम हो हो जाएगी, तो यह basically आपको बता है कि government का main motor हो रखा गया था, इसके लिए government 2014 से कावे प्रियास कर दी है, बहुत सारी policy भी लेगा गी है, जिसे दन जन धन आधार mobile योजना लेगी थ इसके साथ ही और digital आने के लिए तरह तरह की scheme हो लएगी है, तो वो हमें धान होना चाहिए कि क्या government का basically concept है, अब हम देखते हैं थोड़ा कि यहाँ पर context कहा है, मलब UMAG Act को लेके क्या context है, context कुछ इस प्रकार है कि Telecom Regulatory Authority of India है, TRI, वो basically उसने भी दो application लाउज गया है, एक तो है DND 2.0 application और एक है my call application app, तो यह दोनों ही application है, वो consumer को protect करने के लिए, और consumer के standards है, safe guard है, guidelines है, उनको बचाने के लिए, मलब consumer के भलाई हो इसमें, उसके लिए basically लिए लाए है, वो गया है, तो अब हम पहले तो यह देखते हैं कि यह DND 2.0 app के हैं, और my call app हैं, इन दोनो के बारे में हम जानते हैं, जब हम बात करते हैं my call app की, यह basically user friendly application है, देको जब भी हम call करेंगे, तो जब भी हमारे call disconnect हो जाएगी, तो हमारे पास एक pop-up open होगा, जैसे हमारे पास normally मैसे जाता है कि आपने last call हो दो मिनिट की है, आपका इतना चार सबू लगा, तो उसी तरह क में क्या होगा, हमसे rating पुछ जाएगी, कि आपने call क्या तो आपकी voice rating कैसे है, बहुत आवाज काफी delay आ रही थी, आवाज time पे आ रही है, एस तरह किसे हमें feedback हो ले जाएगा, तो इसके साथ क्या होगा, कि voice call की quality है, उसको maintain करना में काफी help हो मिलेगी, इसके साथ यह rating हो द आपको आवाज में क्या था, disturbance ज्यादा था, fade ज्यादा हो रही थी, तो उसी तरीके से हमें आप पूछा जाएगा, ताकि company और अच्छा काम है, वो कर से गए, तो इससे customer के जो हिते हैं, customer के जो brights है, उनको protect है, वो क्या जाएगा, तो यह benefit application हमारे लिए हो जाएगा, जब हम बात करते हैं, D&D 2.0 application की, तो D&D का मतलब होता है, do not disturb, तो do not disturb जो application है, यह भी एक तरीके से इसका काम ही होगा, तो कई बार आपको पता है, हमारे पास काफी unwanted goal आयते हैं, daily marketing के लिए goal आते हैं, message आते हैं, कि आप ये job की जगा, आप यहाँ पी जा सकते हो, वो कर सकते हो तो इस तरीके के आते है, goal आते हैं, कि इसरा आपको idea की sim से ही, आपको पोस्पेड निक्सन से ही, प्रिपेट से ही, टीसी टीसी से जो message आते है, वो होगे, daily marketing की, मतलब आपको उन्च जो की ज़रूत नहीं है, बस फालतु में goal के आपको जा रहा है, तो अगर आप उनको र जैसा मैंने आपको बताया, कि government का digital India के तहती एक initiative है, वो लिया गया था, इससे देखो बात करें, तो इसमें एक तो e-governance को improve करने का बहुत अच्छा मोका है, बहुत अच्छा scope है, वो दिया गया है, जब हम इससे करें कि किसके दौरा develop किया गया है, तो यह develop किया गया था, Ministry of Electronics and Information Technology के दौरा, इसके साथ ही National e-governance division है, उसके दौरा basically इसका निर्मान है, वो क्या गया था, मलब Electronics and Information Ministry plus National e-governance division है, उन दोनों ने में के इस application का निर्मान है, वो किया था, इस application के features कह हैं, तो आप एक चीज़ में note कियो गया आपने, जैसे कि आपको PTM से payment करना है, तो आपको PTM का अलग से application डाउनोड करना होता है, अगर आपको अधार का access लेना होता है, तो आपको अधार के लिए application डाउनोड करना होता है, अगर आपको Facebook चलाने, आपको कुछ, sorry Facebook तो नहीं, आपको और कोई service देख लो government की, जैसे कि आप बोल सकते हो, कि government का, कोई e-marketing का, क आपको सारी facility मिल जाएंगी, आपको bill payment करना है, तो आप bill का payment भी कर सकते हो, आपको अधार कार्ट बनाना है, तो अधार कार्ट के लिए apply कर सकते हो, आपको driving license लेना है, तो driving license के लिए apply कर सकते हो, इसके साथ ही आपको इसे password बनाना है, तो उसके लिए apply कर सकते हो, आपको cylinder book करना है तो इसमें क्या किया गा है अब भी सो से जाद़ा अप्लिकेशन है वो कि आपके आपके सारी फेशलिटी यहां पे अप्लेटीशं को देगी है ताकि यहां पर कस्टम required एक प्लेटफों पर बहुत सार चीजों की प्रम या बहुत सकते हो कि फैर आपता सके तो यह बन जाता है नेक्स जो हमारा आर्टिकल आ है वो है थर्मल बेटरी के बारे में कंटेक्स्ट यह है कि आंधर प्रदेश वो वर्ड का पहला ऐसा एक स्टेट बोल चुकता है पहली ऐसी मिलब एरिया बना है जहां पर विश्व की थर्मल बेटरी प्लांट को लगा गया है तो यह चीज भी हमें तारक नहीं है भारत एनर्जी टेक्नलोजी प्राइवेट लिमेटेड है उसके द्वारा बेसिकली वर्ड का पहला थर्मल बेटरी प्लांट है वो लगया गया है आंधर प्रदेश में अब यहां पर बात आते है कि थर्मल बेटरी काम कैसे करती है फिचर है पोजिटीव होता है और एक साइड़ वहाता है निगेटीव ये सिकली गरम हो रहता है अब होता कियो है इस बेक्टरी को जो ही अगर हमस्य जो सिंक वाला एरी अरिया ए नाी बाठा strictly कूल जों वाला इस दो सब्कें घो जो ही हीट प्रडायट कर वाइट करनेगी आह भूब सकते होगे मिलब जो ही इसको को हीट दी तो गरम वा था अगर हम इसको वापस आठा देंगे föपने अपट ठंढ हहना खोद कर तो जो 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 होगा तो या एपने पात फो इनर्जी श्टोर किया इसने वह भार रिлीज कर गा यह basically इसमें mechanism हो use होती है मतलब क्या होता है इसमें हम light को store नहीं करते हैं इसमें हम thermal energy आप उसको heat है उसको store करते है basically आपको बताऊं तो तो यह difference होता है thermal battery में तो यह हमें धान है वो रखना है कि thermal battery में कौन से mechanism पर use है वो क्या ज़ता है अब देखो यह battery है solar वाले plants है उनके अंदर काफी useful है वो होती है चलो आपको अगर समझ में नहीं है तो एक बार फिर भी में repeat कर देता हूँ किसमें क्या-क्या concept है वो होता है नोर्मल एक battery है इस battery के अंदर एक side होता है वो होता है sink zone sorry sink जिसको बोलता है cool zone के नाम से तो यहाँ पर मैंने बता है इसके साथ ही एक होता है hot या जिसको बोलता है source तो इधर मालोगी हो गया hot और इसको बोल दिया है source अब क्योंका जो ही हम sink को यहाँ पर गरम करेंगी इधान रखना है यहाँ पर thermal energy देने का मतलब है इसको हम heat दे रहे है तो इसको heat देंगे तो क्या होगा दिखे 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 अंदर अपने साथ chemical reaction के फ़ल सुरूप क्या करेगा energy store कर लेगा अब भाई जो ही हमने इसको thermal energy यहां से हटा दी heat देना तो दिखे-दिखे ठंडा होगा तो जो जो यहां ठंडा होगा न तो जो यहां क्या करेगा अपने पास जो भी energy store हुई है न इस energy को बाहर निकाला शुरू कर देगा तो उस energy को हम फिर use है वो कर सकते है अब हम जैसे जो भी thermal power plant होते हैं इसके साथ हम कह सकते है solar power plant में भी इसका युज़ हो क्या जा सकते है कि solar power plant की energy है उसको भी हम श्टोर कर सकते है और thermal power plant की energy को भी इसमें श्टोर हो क्या जा सकते है इस battery की एक तो efficiency बहुत अच्छी होती है इससे benefit ही होगा कि एक तो नई energy storage है वो हमें देखने को मिलेंगे इसके साथ ही low carbon footprint रहेगा यह एक important fact हमारे लिए हो जाता है और energy की जो demand है हमारे इसको बढ़ती जा रही है तो उसको भी कृष्ट तक करो करने में हमें हमें सायता है वो मिलने वाली है तो यह basically difference होता है तो हमने देखा कि normal battery हो और इसमें क्या difference होता है normal battery में cathode होता है एक anode होता है जिसको हम charge करते है फिर वो discharge होती है इसका concept कुछ अलग होता है मतलब इसमें heat के मदद से ही सारा काम हो होता है तो यह चीज हमें दानक ना कि thermal battery है वो temperature difference के आदार पर काम हो करती है तो यह गरम होता है और यह ठंडा होता है दूसरा sink वाला area तो गरम ठंडा होगा तो उसके विज़े से यहां पे energy generate हो की जाएगी चलते है next article तरफ नेक्स जो आर्टिकल आया है वह है IACHR के बारे में तो इसके बारे में हम देख लेते हैं क्या है IACHR वो क्या है context हारा इसका काम है वह basically है कि human rights को प्रोटेक करने के लिए मतलब यह multilateral court है जो की actually क्या करता है human rights को प्रोटेक करने के लिए काम है वह basically करता है अब इसमे कौन-कौन इसके member है वह अहम बात होती है तो एक group है जिसका नाम है organization of American state यह organization of American state है यह actually इसकी बात करूँ तो oldest regional organization है यह आपको धान रख नहीं है कि विश्वा का oldest regional मतलब एक तक छेतरी संगठ नहीं है 1948 में basically इसका निर्मान है वह क्या गया था तो इसमे कौन-कौन सी countries member है हमें सब याद रखने की जरूत नहीं है बट mainly western countries आप बोल सकते हो कि North America और इसके South America की जो countries है वो basically इसके member है इंडिया को धान रखना इसका observable state का ही दरजा मिला हुआ है तो यह effect important हो जाता है UPC पूछ सकती है इंडिया member है या नहीं है तो इंडिया इसका दूर दूर तक member नहीं कि और observable status इंडिया को मिला हुआ है तो यह जो organization of America state है इसके जो जो भी member है वो ही member international American court of human rights के member है basically अब इसके total देखाए तो 35 member है जो कि US के जो आप उसकतों की state है वो भी इसमें सामिल है अब context का है वो हम देखने की कोशिस करते हैं यह तो हमने basic जिसे यहां पर discuss कर ली context कुछ यह है कि अभी IACHR है इसके दोरा एक नहीं asylum policy है वो लाई गी थी यह मालो के चार country है ठीक है अब यह हां से कोई भी एक country है पहली country है दूसरी तीसरी चोथी चार country है अगर पहली country से कोई member है इस member ने actually मालो कि आप चोथी country से permission ले लिए कि वहीमा आपका नागरिक बनना चाहते हूं आप मुझे एक तरी से तो अब इसमें क्या होगा यह जो नहीं asylum policy है इस आई आई एचर की इसमें प्रावदान है कि यह जो एक country से चोथी country में जो जाएगा न तो 20 में दो श्टेटों को इसको क्रोज करके जाना पड़ेगा ऐसा तो यह नहीं कि गयब हो जाएगा सिदै यहां से यहां आएगा तो इस लिए इस इस स्टेट को भी खोड़ गए गाए इसको भी खोड़ गए तो इन दोनों श्टेटों की जिम्हेंदार ही क उसको support देना होगा उस asylum policy के लिए कि हाँ भाई वो उस country तक पहुंच सके सुने चाहिए उस दोनों श्टेट की यहां पर जिम्हेदारी हो गई है यह दो तीसरा श्टेट है इसकी जिम्हेदारी बन गई है कि भाई वो यहां पर एक country के member को उनुमती दे कि वो चोथी country तक स इसलामत पहुंच जाए जैसे कि आप यह मालो कि अफगानिस्तान का कोई नागरिक है अगर इंडिया के अंदर वो रहना चाह रहा है इंडिया से उसने asylum मांगा है तो पाकिस्तान उसके साथ कोई टांग नेड़ है पाकिस्तान सुप्चाप उसे आराम से हां ने दे यह बे वो जब कभी को आर्टिकल में अगर वो चीज़े आ जाएंगी तो मुझ को वहाँ पर देख लेंगे बागी अब भी इतना फेक्त नहीं बन रहा है तो यह तो थी बेसिकली आज गी हमारी डिसकस्टन फिलाल की डिसकस्टन में इतना ही है थैंक्यू अर्मस फोर डिसकस्ट अर्मस